नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। Bihar में अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो गई है। आपको बता दें, लगातार सरकार कोरोना के नियमों में छूट दे रही है। आपको बता दें, कोरोना के घटते मामले को देखकर सरकार धीरे धीरे छूट दे रही है, लेकिन सरकार इस बात को लेकर भी सजग है कि कोरोना की जो तीसरी लहर आने वाली है उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, साथ ही तीसरी लहर को कैसे रोका जाए उसके लिए रोड मैप तैयार किया जा रहा है। वैक्सीनेशन का काम भी चल रहा है और सरकार ने इन सभी बातों को लेकर लगातार समस्याएं जो Bihar में आ रही हैं उन सभी समस्याओं पर ध्यान दिया जा रहा है। आपको बता दें कि कोरोना के मामले में जिस तरीके से घटोतरी हो रही है, कोरोना के मामले घट रहे हैं, उसके बाद सरकार ने LOCKDOWN कम करने का फैसला लिया है और उसमें विद्यालय में बच्चे को कोविड अनुकूल व्यवहार की जानकारी दी जाएगी। लोगों को अभी भी कोविड संबंधी सावधानी बरतनी चाहिए। यानी नीतीश कुमार ने ट्वीट करके जानकारी दी है। अभी अभी आपको बता दें कि शाम को बैठक हुई है नीतीश कुमार की और उसके बाद ये सारी खबरें निकलकर सामने आ रही हैं कि कोचिंग संस्था के छात्रों की 50% उपस्थिति यानी एक दिन छोड़ के साथ कार्य कर सकेंगे। सार्वजनिक वाहनों को पूर्ण क्षमता के साथ चलने की अनुमति होगी। प्रतिबंधों के साथ सिनेमा हॉल एवं शॉपिंग मॉल भी खुलेंगे। यानी जिस प्रकार से कोरोना के प्रतिबंधों में धीरे धीरे छूट जा रही, छूट दी जा रही है, इसमें स्कूल खुलने की कवायद हो चुकी है। अब स्कूल खुलेंगे, शॉपिंग मॉल खुलेंगे और सार्वजनिक वाहन है वो भी खुलेंगे। कोरोना संक्रमण की कमी को देखते हुए दिनांक 7 अगस्त यानी 7 अगस्त आने वाले दिन को और उसके बाद 25 अगस्त तक सभी दुकानें को साप्ताहिक बंदी के साथ खोलने का निर्णय लिया गया है। नौवीं से दसवीं कक्षा 7 अगस्त से प-, 7 अगस्त एवं पहली से 8 अगस्त से और 16 अगस्त से खुलेगी। सीधे तौर पे कहें तो स्कूल अब खुल चुकी है, स्कूल को खोल दिया गया है। अब आने वाले दिनों में कोरोना की तीसरी लहर जो आने वाली है उसको देखकर सरकार सजग है और साथ ही सरकार ये चाहती है कि लोग कोरोना के गाइडलाइंस का पालन करें। भले ही छूट दे दिया गया है लेकिन कोविड संकट अभी खत्म नहीं हुआ है। वैक्सीनेशन ले और वैक्सीन लेकर अपने आप को सुरक्षित कर ले, क्योंकि तीसरी लहर आने की संभावना है। साथ ही कई देशों में तीसरी लहर आ भी चुकी है। तो Bihar सरकार ने आज जो गाइडलाइंस जारी की है उसमें स्कूल कॉलेजेस को खोल दिया गया है, शॉपिंग मॉल्स को भी खोल दिया गया है। अब देखना यह होगा कि आने वाले दिनों में कोरोना को कैसे, कोरोना से कैसे लड़ा जाएगा और जिस प्रकार से वैक्सीनेशन का अभियान तेज चलाया जा रहा है, तो देखना यह होगा कि तीसरी लहर की क्या कुछ संभावनाएं बन रही है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।